हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत आपके अपने YouTube channel Rojgar with ITI में आपका स्वागत करता हूं। तो हमने जो Fitter Theory की जो क्लासेस स्टार्ट की है उसमें हमारा कॉमन हैंड टूल में यूनिट फोर का जो चल रहा है, स्टार्ट हुआ है, उसमें हमारा आज टॉपिक है hammer. आज हम hammer के बारे में जो कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सब हम देखेंगे। या आप cits entrance exam की तैयारी कर रहे हो, या आप आईटीआई की स्टूडेंट हो, या फिर आप आईटीआई से रिलेटेड किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, उसके लिए ये वीडियोज़ काफ़ी लाभदायक होगा, क्योंकि हम अपने वीडियोज़ में वही मैटर लाए हैं जो आपको कंपटीशन एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। ठीक है, केवल मेन मेन पॉइंट जो बार बार पूछे जाते हैं वही लाए हैं हम आपके सामने। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा क्या है टॉपिक हमारी आज की है hammer. Hammer के बारे में आप लोग देखे ही होंगे फिटर शॉप में। इस तो दोस्तों जो हमारा hammer है, hammer का यूज हम फोर्जिंग शॉप में अगर हमें किसी जॉब की पंचिंग करना हो उसके लिए, किसी जॉब की चिपिंग करना हो उसके लिए, और कोई रिवेटिंग करना हो उसके लिए, यानी चिपिंग, पंचिंग, रिवेटिंग, फोर्जिंग, यानी हर जगह हम लोग क्या करते हैं, hammer का यूज करते हैं, यानी चोट मारने के लिए। जब हमें कार्यखंड पे क्या करनी हो, चोट मारनी हो, तो हम hammer का यूज करेंगे। ठीक है, hammer के कुछ पार्ट्स दिए गए हैं एग्जाम्स में, हमारे सीधे hammer का फिगर दे के उसके पार्ट्स के बारे में पूछ देता है ये कौन सा पार्ट्स है, या फिर इस पार्ट्स के यूज पूछ देता है। तो आप लोगों को हम इसको बता दें पहले। सबसे पहले देखिए हमारा hammer है, hammer आप लोगों को दिख रहा होगा। सबसे पहले बता दें किस चीज़ का बना होता है, मटेरियल भी पूछता है एग्जाम्स में, मटेरियल। ठीक है, तो मटेरियल आप लोग जान जाइए, ये बना होता है कास्ट स्टील का। किसका? कास्ट स्टील का। इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ये नोटेड पॉइंट है। जो हमारा hammer बना होता है वो कास्ट स्टील का बना होता है। ठीक है, तो देखिए hammer के पार्ट्स में ये हमारा पिन है, ये हमारा क्या है जो ये ऊपर इतना दूर है, ये ये गोल वाला भाग, ये हमारा पिन हो गया। इसके नीचे वाला भाग जो है ये हमारा क्या होता है, ये फेस होता है, ये चपटा होता है। ठीक है, ये गोलाकार होता है। ठीक है, आगे हमारा ये देखिए इसमें हैंडल लगा हुआ है पकड़ने के लिए। उसके बाद ये हमारा होता है, इसको चिक या पोस्ट बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, ये जो बीच वाला भाग होता है इसको हम लोग चिक या पोस्ट बोलते हैं। और ये जो चिक या पोस्ट को हम लोग सॉफ्ट रखते हैं। क्या रखते हैं? सॉफ्ट। सॉफ्ट क्यों रखते हैं? सॉफ्ट हम लोग इसलिए रखते हैं ताकि जो हमारा hammer पे जब हम चोट मारते हैं hammer से तो इसको टूटने से बचाता है। पोस्ट को साफ रखने का उद्देश्य hammer को टूटने से बचाता है, ठीक है। इसके बाद ये हमारा होता है आई होल। इसमें क्या होता है, आई होल मतलब ये अंडाकार होता है। एग्जाम से पूछ देगा जो hammer में जो आई होल होता है उसका आकार कैसा होता है, तो उसका आकार कैसा होता है, अंडाकार होता है, ठीक है। और आई होल में ये हमारा क्या होता है, ये हैंडल फिट होता है, ठीक है। आई होल में हैंडल फिट होता है। सभी जो हम बता रहे हैं वो सभी इंपॉर्टेंस हैं, आप लोग बस ध्यान से देखिए वीडियो को। आगे देखिए ये हमारा यहीं भी वेज होता है, वेज या पच्चर। आप लोग पच्चर लगाते होंगे जब कोई सावेल वेल हम यूज करते हैं तो उसमें जब हिलने लगता है तो उसमें पच्चर की सहायता से क्या करते हैं हम लोग, ठोक देते हैं पच्चर, तो वह हिलना बंद हो जाता है। उसी प्रकार इसमें हम लोग जो वेज यानी एक पच्चर भी लगाते हैं इसमें हैंडल के साथ, ठीक है। उसके बाद हमने फेस बता दिया। और ये इसमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है हमारा कि इसका स्पेसिफिकेशन कैसे करते हैं, ठीक है। जो हमारा hammer होता है उसका स्पेसिफिकेशन हम कैसे करते हैं, उसका स्पेसिफिकेशन हम बता दें आप लोगों को। इसके पिन, इसके पिन और वेट के, जो इसका पिन होता है, पिन और भार, पिन और भार के आधार पर इसका हम लोग स्पेसिफिकेशन करते हैं। यानी इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए। पिन और भार का मतलब अगर आप कोई hammer हमें चाहिए तो इसका हम पिन बताएंगे कि कौन सा पिन है। अभी देखिए उधर straight pin, cross pin, इस प्रकार जो ball pin है, पिन बताएंगे और वेट बताएंगे, तब हम hammer को खरीदेंगे, ठीक है। यानी एग्जाम्स में आ जाएगा कि hammer का स्पेसिफिकेशन कैसे करते हैं, तो इसके पिन और भार के आधार पर करते हैं, ठीक है। हमने hammer का जितने इंपॉर्टेंट था हमने आपको बता दिया। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, hammer के कुछ टाइप होते हैं। hammer के टाइप में पहला हमारा टाइप है hand hammer. क्या है? Hand hammer. तो hand hammer में देखिए चार प्रकार के hammer हमने लिखा है। इसके पिन के आधार पे इसको बांटा गया है कि इसका पिन का जैसा आकार होगा वैसा हम लोग देख के बता सकते हैं। और एग्जाम्स में, आईटीआई एग्जाम्स में, cits entrance exam में सिंपल सा आपको फिगर दे देगा और पूछ देगा कि यह कौन सा hammer है या फिर इसका यूज किया है, ठीक है। हम लोग देखते हैं सीरियल वाइज। पहला हमारा देखिए ball pin hammer है। क्या है? Ball pin hammer. तो hammer के पहले हम लोग ये जान लेते हैं इसका क्या पूछ देता है आप लोगों को, वेट पूछ देता है। इसका वेट पूछ देता है, पहले आप लोग वेट लिख लीजिए, उसके बाद हम इसके बारे में बताते हैं। जो इसका वेट होता है वह 125 ग्राम से लेकर 1.5 किलोग्राम होता है इसका वेट, ठीक है।
इसका वेट आप लोग समझ गए, यानी 125 ग्राम से लेकर 1.5 किलोग्राम इसका वेट होता है। एग्जाम्स में दे देता है कि जो हैंड hammer के कितने से कितने रेंज में पाया जाता है। चार ऑप्शन आप लोगों को देगा, उसमें से एक ऑप्शन आपको क्या करना होगा, ट्रिक करना होगा। हैंडल की लंबाई भी कभी-कभी दे देता है, तो हैंडल की लंबाई आप लोग लिख सकते हैं यहीं पे। यहीं पे हैंडल की लंबाई है, हैंडल की किसकी, हैंडल की लंबाई जो हमारी होती है ढाई सौ एम एम से साढ़े तीन सौ एम एम होती है। कितना, साढ़े तीन सौ एम एम होती है। यानी हमने दोनों लिखवा दिया अगर वेट दे देगा, पूछ देगा हैंड hammer का, आप लोग वेट भी बता सकते हैं और उसके साथ साथ हैंडल की लंबाई भी पूछेगा। अब हैंडल का भी एक मानक लंबाई तो होगी, अब ये थोड़ी ना कि हम हैंडल की लंबाई ज़्यादा लगा दें कम लगा दें तो हमें उसको यूज करने में, प्रयोग करने में कठ असावधानी होगी हमें, ठीक है। असावधानी मतलब हमें अजीब लगेगा और उस कार्य सही से नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसलिए हम एक वेट के आधार पर उसका एक मानक हैंडल की लंबाई होती है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं, ये हमारा देखिए ball pin hammer है। पहला क्या है, ball pin hammer. इसकी पहचान कैसे करेंगे, हैंड हैमरों की पहचान इसके पिन के आधार पर करेंगे हम लोग, ठीक है। इसका पिन कैसा है, बाल की जैसा है, देखिए इसका पिन बाल की जैसा है, इससे हम लोग कह सकते हैं यह ball pin hammer है। और एक इम्पॉर्टेंट इसमें है, इसका यूज कहाँ करते हैं, तो इसका यूज सबसे अधिक फिटर शॉप में किया जाता है। आप लोग जब जाब बनाते होंगे तो पंचिंग करने जाते होंगे तो ball pin hammer का ही प्रयोग करते हैं। और एक इसका यूज लिख दीजिए रिविटिंग करने के लिए। किसके लिए, रिविटिंग के लिए। रिविट चैप्टर आएगा तो आप लोगों को हम रिविटिंग के बारे में अच्छे तरीके से बताएंगे। तो रिविटिंग करने के लिए भी हम ball pin hammer का प्रयोग करते हैं। साधारणतः ball pin hammer का कितने ग्राम का hammer हम लोग प्रयोग करते हैं, तो हम लोग ढाई सौ ग्राम ball pin hammer का प्रयोग साधारणतः वर्कशॉप में हम लोग यूज करते हैं। इसके बाद हमारा आता है cross pin hammer, यानी इसकी पहचान कैसे क्रॉस है। जो हमारा हैंडल है, जैसे हम आप लोगों को बता दें, ये हमारा हैंडल है, हैंडल से जो इसका ये जो पिन है, इसका पिन देखिए यहाँ पे, इसका पिन हैंडल से क्या होगा, क्रॉस होगा, इस प्रकार क्रॉस होगा, ठीक है। अगर इस तरह हैंडल की सीध में होगा तो हम मानेंगे स्ट्रेट पिन है, और हैंडल के क्रॉस में होगा तो हम मानेंगे क्रॉस पिन है। तो इसका यूज होता है धातु को एक दिशा में फैलाने के लिए, धातु को एक दिशा में फैलाने के लिए लिख सकते हैं आप लोग, एक दिशा में फैलाने के लिए धातु चादरों को एक दिशा में, धातु एक दिशा में फैलाने के लिए आप लोग नोट कर लीजिए, लिख नहीं पा रहे हैं, जगह कम है। लीजिए, धातु को एक दिशा में, धातु चादर को एक दिशा में फैलाने के लिए हम cross pin hammer का यूज करेंगे। इसके बाद हमारा आता है straight pin hammer, यानी जो इसका हैंडल है और इस जो इसका पिन होगा, इस इसके हैंडल के सीध में क्या होगा, स्ट्रेट होगा। ये देखिए straight pin hammer का जो देखिए पिन, तो straight pin hammer का अगर हमें कोई कार्नर में चोट मारनी हो तो जो और hammer हमने बताया उससे हम चोट नहीं मार सकते हैं। तो इस प्रकार अगर हमारा straight pin hammer होगा तो हम कार्नर में इसके नुकीले सिरे से चोट मार सकते हैं। तो इसका यूज आप लोग लिख लीजिए कि straight pin hammer का यूज करते हैं कार्नर में चोट मारने के लिए। हमारा लास्ट है हैंड hammer में डबल फेस hammer. क्या है? Double face hammer. जो डबल फेस hammer यानी इसके दोनों सिरों से, दोनों कार सिरों से हम कार्यखंड पर क्या कर सकते हैं, चोट मार सकते हैं। दोनों सिरा इसका चपटा होता है, ठीक है। यानी हमने हैंड hammer के बारे में पढ़ लिया, इसकी वेट कितना होता है, हैंडल की लंबाई कितना होती है, सब कुछ हमने बता दिया। आप लोग बस नोट करते जाइए और एग्जाम्स में इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, क्योंकि हम आपके सामने जो मटेरियल ला रहे हैं वो बहुत ही मेहनत से हम मटेरियल आपके सामने ला रहे हैं, जिससे हम यह चाह रहे हैं कि आप लोगों का जिससे कोई भी कंपटीशन एग्जाम हो उसको आप लोग क्वालिफाई कर सकें, ठीक है। आगे हमारा देखते हैं क्ला hammer. क्ला hammer यानी यह hammer जो होता है कील को निकालने के लिए, किसको? कील को। अगर कोई कील हमारी फंसी हुई है यानी टूट गई हो तो हम जब कील निकालते हैं तो इसी जो हमारा ये देखिए इसका ये दो सिरा इसका इस तरह होता है, इसी में अपनी कील को फंसा के और क्या करते हैं, निकाल लेते हैं। इस hammer में पिन नहीं होता है, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं, इस hammer में पिन नहीं होता है। इसको कील को निकालने के लिए इस हम क्ला hammer का यूज करते हैं। अगला हमारा आता है घन hammer. घन hammer या स्लेज hammer पूछ देगा एग्जाम में, घन hammer को और अन्य किस नाम से जानते हैं, आप लोग बता सकते हैं, स्लेज hammer के नाम से जानते हैं। इसमें दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है, जो इसका वेट होता है, इसका वेट आप लोगों को बता दें हम लोग, दो केजी से लेकर दस केजी होता है। यह कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि घन hammer कितने किलोग्राम के रेंज में पाया जाता है, कंपटीशन एग्जाम्स में भी पूछा गया है। तो आप लोग नोट कर लीजिए कि दो किलोग्राम से दस किलोग्राम। और इसके हैंडल की जो लंबाई होती है इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए, छः सौ एम एम से छः सौ एम एम से नौ सौ एम एम। आप लोगों को कहीं कहीं साठ सेंटीमीटर से नब्बे सेंटीमीटर देगा, तो आप लोग सेंटीमीटर से एम एम में कन्वर्ट कर करना जानते ही होंगे, इससे आप लोग घबराइएगा मत, ठीक है। यानी घन hammer हमारा हो गया दो के जी से दस के जी ग्राम में मिलता है। लंबाई इसकी बता दिया, इसका यूज बता दे रहे हैं। जब यह भारी है तो भारी कार्यों में यूज होगा, फोर्जिंग शॉप में जब हमें भारी चोट मारनी होगी तो हम लोग घन hammer का यूज करेंगे, यानी भारी कार्यों के लिए। आप लोग यहीं पर नोट कर सकते हैं, भारी भारी कार्यों के लिए, ठीक है, भारी कार्यों के लिए किसका, घन hammer का। लास्ट हमारा आता है पावर hammer, यानी अभी तक जो हमने hammer पढ़ा, अभी लास्ट नहीं एक और है, अभी तक हमने जो hammer पढ़ा उसको हम लोग हाथ के द्वारा चोट मार रहे थे, लेकिन जो ये हमारा hammer आ रहा है पावर hammer, यानी इसको हम लोग विद्युतीय hammer भी बोलते हैं, यानी इसको विद्युत के द्वारा संचालित किया जाता है, ठीक है, इसमें हमें हाथ से चोट नहीं मारनी पड़ती है। तो पावर hammer और भारी कार्यों के लिए हम लोग यूज करेंगे, ठीक है, यानी विद्युत के द्वारा इसको, इसको विद्युत के द्वारा चलाते हैं, विद्युत के द्वारा, यानी समझ गए आप लोग, पावर hammer का विद्युत के द्वारा यानी बिजली के द्वारा इसको हम चलाएंगे। तो ये हमारा हो गया पावर hammer. उसके बाद हमारा आता है soft hammer. Soft hammer में हमारे तीन hammer हैं, mailet hammer, raw hide hammer और नायलॉन hammer. तो पहला हमारा आता है mailet hammer. तो mailet hammer जो बना होता है वो लकड़ी का बना होता है। यह जो मजबूत लकड़ियाँ होती हैं उनको द्वारा इनको बनाया जाता है। इसको लिख सकते हैं आप लोग, लकड़ी के बने hammer को हम लोग mailet hammer कहते हैं, लकड़ी के बने hammer को। यह कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि लकड़ी के बने hammer को हम लोग क्या कहते हैं, तो आप लोग बता दे सकते हैं कि लकड़ी के बने hammer को ही हम लोग mailet hammer कहते हैं। और इसका यूज हम लोग हल्के कार्यों के लिए करते हैं, हल्के साधारण कार्यों के लिए, जहाँ हमें हल्की चोट मारनी हो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसका यूज करेंगे। लिख सकते हैं आप लोग हल्के कार्यों के लिए, किसके लिए, हल्के कार्य, नोट कर सकते हैं आप लोग, हल्के कार्यों के लिए mailet hammer का यूज लकड़ी के बने होते हैं हल्के कार्यों के लिए, ठीक है। और हमारा आता है raw hide hammer. Raw hide hammer ये भी हमारा हल्के कार्यों के लिए ही प्रयोग होगा। यहाँ पे हम लोग मशीन में अगर कोई पार्ट हम लोग फिट करते हैं तो वहाँ पे हम लोग किस hammer का यूज करते हैं, रॉ हाइड hammer का यूज करते हैं। यानी मशीन में कोई पार्ट फिट करना हो तो हम लोग रॉ हाइड hammer का यूज करेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारा आता है अगला नायलॉन hammer. नायलॉन hammer जो बना होता है, यह इसकी जो बॉडी होती है स्टील की होती है और इसके दोनों फेस पर हम लोग नायलॉन का क्या लगा देते हैं, नायलॉन का अलग से कवर लगा देते हैं, ठीक है। और इसका यूज हम लोग करते हैं फिनिश जॉब के लिए। कोई हमारा जॉब अगर फिनिश हो चुका है उस पर निशान न आए, उसके लिए हम लोग नायलॉन hammer का प्रयोग करते हैं। यानी सॉफ्ट hammer का मतलब ही है यह मुलायम होगा और इसका यूज हम लोग वहाँ पे करेंगे जहाँ पे हमारी निशान न आए जॉब पर, यानी फिनिशिंग के लिए, या ठीक है, यानी हमारा जॉब ख़राब ना हो, वहाँ पे हम लोग नायलॉन hammer का यूज करेंगे। यानी हमने सॉफ्ट hammer के बारे में भी पढ़ लिया, जो इम्पोर्टेंट था, मैलेट लकड़ी का hammer mailet hammer को कहते हैं। यानी जो जो इम्पोर्टेंट है हमने बता दिया। इसके जो आप लोग एक एक पॉइंट को आप लोग नोट करिएगा, क्योंकि इसका एक एक पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
एक हमारा पूछ देता है जो काफ़ी बार पूछा गया है कि जो hammer की हार्डनेस कितना होती है, hammer की हार्डनेस, तो आप लोग लिख सकते हैं जो hammer की एच आर सी कितना होती है, उनचास से लेकर छप्पन एच आर सी। हमने फाइल का बताया था कितना था, साठ से चौंसठ, याद करिए। हम डेली बाय डेली आप लोगों को टॉपिक वाइज क्लासेस ला रहे हैं, ठीक है। और ये जो क्लासेस चल रही हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं, एग्जाम्स में इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। तो दोस्तों हमने आज अपना hammer का जो कुछ था पूछे जाने वाले क्वेश्चन हमने उसको बता दिया, और मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में भी आया होगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो दोस्तों को वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे हम fitter theory की और जो क्लासेस ला रहे हैं आपको आगे मिलती रहें। तो इसी के साथ हम अपने वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।